कि हालो प्रेंच आज़की इस वीडियो में आपकर स्वागत है मैं हूं सिम्रिस के लाम फ्राम सूभा इतल आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वाटपेस की most popular theme अस्त्रह theme के बारे में यह थिंग काफी lightweight है चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं है तो गाइस डिस्क्रिशन में आपको लिग मिल जाएगे उस लिंक पर क्लिक करके आप अस्तर की वेबसाइट पर आजाएगे यहाँ पर आनिक बात आप देहेंगे इसका लोगों जो है कितना अच्छा है आप इस लोगों देख लिजे और इन्होंने अपनी एक हेडिंग यूजर है अब इसका डाउन जो है नहीं आया है और यह काफी फासेस्ट है लाइट वेट है किस्टमाइजेबल है और एस्यों फ्रेंडली है और यह मल्टी परपरस थीम है आप इस थीम का यूज करके एकामर्स वेबसाइट बिल कर सकते हैं काफी असानी से ब्लॉक्स क्र यहां पर जब आप इस्टार टंपलेट पर आएंगे यहां पर आपको देखें यहां पर दोस्तों तीस प्रेस लिडर ब्लॉक्सेलिक विलड़Ge कतर अधर कर देखने कर दोहां कर में हैं यहां इक विल्डर आप और पुछ अपना खुद का अपना अपना ब्लॉग कि यूज है जिन का यूज़ करके आप अपनी website बिड्ड कर सकते हैं काफी beautiful तो यहाँ पर जैसे हम सेर्च कर लेंगे कि यहाँ अपनी blogs website क्रेट करना तो यहाँ पर हम blog search कर लेंगे तो यहाँ पर देखे जो है काफी सारे template हमें देखने को मिल जाएगे creative blogs हो गया food blogger क्लिए हो गया यहां पर तेम्प्लेट्स होंगी यहां पर देखना को मिल जाएंगे यहां पर यहां पर देखने की प्रेमियम ने फिर देख को तो अब को प्रेमियम पडे गार मिलेगा नार्मल प्राइजिंग देखने को मिलेंगे जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि एक एसेन्सियल बंडल प्लाण है एक ग्रोथ बंडल प्लाण है यहां पर इनका जो है अनुल है और लाइब टाइम के लिए आप बन जो है ङ totally लाइब टाइम के लिए भी बाइब कर सकते हैं आपको सिर्फ एक ही बार पेमिंट करना पड़ेगा उसके बाद आपको लाइब के लिए अपडेट आते रहेंगे देख लेते हैं कि जो अस्तरा प्रो का प्राइन हो फोर्टी सेवन डालर का इससे में चल ला है जो इसकी नार है जो आप इसके नीचे यहां पर देख सकते हैं तो डिस्क्रिशन में आप लिए पर क्लिक करके इस वेपसाइट पर आ सकते हैं यदि आप अभी तक नहीं आए तो तो यहां पर आएंगे और निस्ट जो प्लान इनका इसेंसल बंडल का वो 137 डालर का है इस प्लान में साथ ही आपको यहां पर देखिए 180 plus जो इनके premium starter template वो भी आपको यहां मिल जाएंगे और WP portfolio plugin यहां पर दे देंगे और काई सारे चीज़े यहां पर दे रहे हैं तो आप जो है इस प्लान को buy कर सकते हैं और यदि आप और ज्यादा चीज़े चाहते हैं तो यहां पर आप इसका लास्ट प्लान है growth bundle आप इस प्लान को लग सकते हैं इस प्लान में यह कापी कुछ दे रहे हैं और जो इस समय इसकी प्राइजिंग चल लही है 187 डालर की है और जिन नार्मल प्राइजिंग है तो यहां पर आप देख रहे हैं कि 249 डालर इनकी नार्मल प्राइजिं इसकी वंडल इनिए आपको सारा कुछ इसमें दे रहे हैं ठीक है जितने इनके अधर प्रोडक्ट से से कंवर्ट प्रो है सकेमा प्रो है अल्टिमेंट एडांस फार इलिमेंटर इनि यह आप एलिमेंटर के लवार है और इमेंटर यूज करते हैं तो आप काफी सारे करके हैं यहां पर आपको काफी सारे courses मिल जाएंगे जहां से आप काफी कुछ सीख सकते हैं तो यह प्लान आपके लिए काफी वर्थफुल लेगा आपकी नालेज ही बढ़ाएगा आपको प्रोड़क्त भी देगा तो आप इस प्लान को अगर लेना चाहिए तो आप ले हैं यानि कि आप एक बार ले लिजिए उसके बाद आप उसे वेबसाइट में यूज कर सकते हैं बस बात यह है कि इनका जो एनुवल प्लान है और लाइफटाइम प्लान है तो आपको अप्डेट उसी प्रकार्श्व मिलेंगे जैसे कि यहां पर आप आएंगे उपर यहा यहां पर benefit यह मिलेगा कि payment आपको सिर्फ एक ही बार देना उसके बाद जितने भी अपडेट से आपको lifetime के लिए मिलते रहेंगे आप इसे lifetime आराम से यूज कर सकते हैं ठीक है फ्रेंट नेस्ट यहां पर आएंगे तो आनिक बाद आप जो है नीचे आएंगे तो यहां पर और सारी चीजे यहां पर मिलेंगे जैसे के free Astra और pro दोनों में अंतर क्या है वो चीज आपको यहां पर इस पर क्लिक रहें तो आपको देखने को मिल जाएगा उसके आप प्राइजिंग कंपरेजन भी यहां पर दिखाया गया है तो वो चीज आप देख सकते हैं और नीचे आप से refund ले सकते हैं और यहां से कोई भी सवाल नहीं पूछेंगे तो यहां से 14 टेज मानी गारंटी जो पेपाल है आप यहां पर देख सकते हैं पेपाल वीजर मास्टर काड अमेरिकन एस्प्रेस नॉर्टन तो इनके जरिए जो है यह पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं तो इस चींट इस लोगारा इनके जितने भी लाव रहें इनके वीलियू आप लाए काफी अच्छी थी मैंने इस को यह सारी वीजसाइट बड़िकी है यहां पर आप इनकी बीरेटिंग दे सकते हैं जितनी भी पापलर वेफसाइट हैं उनके सी यो के आप यहां पर देख सकत ही तो आए-या बात करते हैं कि आपको अस्तरा यूच क्यों करने चाहिए तो आस्तरा इसलिए कर नीच है क्योंकि कर दि已 dokft了吧 ने ओर आपी अच्छेãy डीटेल न ही इक दीटेल है अपने पैम के बारे में बताया है जैसे कि भी पर पर्फॉर्मेंस्ट फोकस्ट ही थीम है जैसे कि इन्होंने जेक्वेरी यूज ही नहीं किये और जो फाइल साइज हो लेस्टेन 50KB के अंदर है अगर वेपसाइड फास्ट लोड होगी तो आप गूगल में रैंकिंग बढ़ेगी रैंकिंग बढ़ेगे तो आप इंकम भी कर हैं जिनका यूजर के आप एक अपनी ड्रीम वेपसाइट बिल्ड कर सकते हैं जैसी आप चाहते हैं उस ताइब कि आप असानी से बना सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यहां जो है लेडर फूटर के आप्सन मिल जाएंगे और ट्रांस्पारेंट यह आपको फ्री वर्जन आप 500 का मिल जाएगा यूद्ल मिल जाएगा और इस पेशिंग कंट्रोल मिल जाएगा और डिफाल्ट कर चीज यहां अब ऑप्रिम्यम ने में करने वाले हों अप немत करेगा तो आप इस विडियो इस्टेप अ करेगे ऐगक पूरा इसक्रेशद से करने वाले हैं अपनी brand new website में तो आप चलते हैं और उस इसका अस्तरह का यूज तरके दलिखते हैं अपनी brand new website में तो उसके लिए क्या करना कि हम अपनी website में आ जाएंगे और यह हमारी brand new website है इसको हम refresh कर लेते। और अब ही जो है हमने इस पर कोई भी थीम नहीं डाली हुई है तो अब इसमें हम अस्तरा थीम यूज करेंगे तो अस्तरा थीम यूज करने के लिए आप यहां से आप अस्तरा थीम को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर जो है आप जब अपने डैसबोर्ड में आएंगे वर्डपिस के आपको अपएंस मिलेगा उसके बाद झाएंगे इस पर आप किल्क करेंगे यहां पर आपको नुफ का अप्शन मिल जाएगा ठीक हैं घ्यांने जो है इसको हम जो इसको हम एक्टिवेट कर लेंगे अब एक्टिवेट करने किवाद इसका लूग देख तोटली चेंज रू और कितना अच्छा लुक देगी वेपसाइट आप यह चीज देखिए यहां पर इस चीज को हम रिफ्रेस्ट करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका जो हेडर और फुटर यह काफी अलग है अब चलिए जो है आगे जानते हैं तो जब आप इस थीम को एक्टिवेट क करने बाद अब आपको क्या करना है कि यहां पर आपको एक ऐससा का ऑप्शन मिल जाएगा तो आप इस पर कलिक कर देजिए 1971 ढाने बाद असुझे यहां पर आप जो है आएंगे अस्तरा आप्थन में इस पर आप पिल्क कर देजिए और जब इस पर आएंगे तो आपको यहां पर कुछ कर सकते हैं और यहां पर देखिए एंड फुली कस्टमाइबर यहां पर उसका वरजन है आप देख सकते हैं नीचे आएंगे आने कि बाद यहां पर जो मैं कस्टमाइबर सेट्ञ्स है तो हम इन पर क्लिकर आएंगे करेंगे हम इन पर क्लिकेंग तो हमें कस्टमाइज की आपसन में ले जाएगा और नीचे आप आएंगे तो इसके माडूल दे सकते हैं कि आपको अस्तरा प्रो में कौन-कौन से माडूल देखने को मिलेंगे वह सारी चीज़ यहां पर इन्होंने दे रखी है और नीचे आप आएंगे तो आपको अस्तरा की फ्री प्लगिन पर आपको क्या-क्या मिल ला है फ्री वाले वर्ड यूज करने पर वो चीज़ आप यहां पर देख सकते हैं फ्री में तो आईए चलते हैं और सबसे पहले हम एक स्टार्टर टंप्लेट डालेंगे जिसका यू आज़ान को भाई करेंगे तो आपको जूं बिल जाएगा यह पहला प्लान लेते हिं तो यहां पर आपको च्टार्टा टंप्लेट घंकूर्ड प्रेमें करते हों क्या कई टंप्लेट प्रोफेस्टों साइट में प्रोफेस्टों सुछान्य करेंगे हैं प्रॉपिक देक्क निति पलतों अन्य बिदेन पंट क्यों प्रॉपित करने हैं है को स्पोर कते हैं पर्षेशनल केयर क्यों से दोन UM क्योंक्स करते हैं यहां पर यहां पर करना चाहते हैं आप यहां से सर्च्छ भी कर सकते हैं महली जाया है यहां पर ब्लोग्स टाल देता हूं तो लेटर जितनी भी टेमपलेट होंगी वह तो आप इनमें से जो भी आपको टेंपलेट अच्छी लग रही है तो आप इनका प्रिव्यू चेक करके आप उन्हें साइट में इस्टाल कर लेंगे आपको बता रहे हैं जैसे मालिज आप इस मांटन वाली ठीम को डालना चाहते हैं तो इस पर हम किलिक कर देंगे ऐसे क्लिक करने के बाद आप क्या है कि आप यहां पर इसका लुग आप देख सकते हैं कितना ब्यूटिफूल है आप इसको जो है क्लोज करके आप अपनी वेबसाइट के पूरा प्रिव्यू यहां पर आसानी से ले सकते हैं कि आपका जो डेश्टाप वर्जन है और कैसा दिख र बात लीए रहा है निस्ट जो है इसको वापस जो है ओपन कर लेंगे इसका डैसबोर और इसके जो है का डेक्स्टाप वर्जन मॉबाइल वर्जन सारी चीज़े देखने को आपको मिल जाएंगे निस्ट यहां पर आप लो बीड यदि आपके पास लोगो है यदि आपके लोगो तो आप जो है लोगो यहां से अपलोड करके आप इस लोगो को चेंज कर सकते हैं ठीक है अपलोड फाइल हीर ठीक है यदि आपके पास लोगो नहीं तो आप इस लोगो छोड़ दीजी बाद में आप इसे चेंज कर सकते हैं चेंज कैसे करना है आगे हम आपको वीडि है कि लोके सकते हैं कि नहीं हमें एसा कलर चाहिए आप कटर है यहां पर चाहिए यहां पर एक option मिलना है तो यहां से आप font अपने देख सकते हैं आपको जो style लगे ठीक है तो इसके बाद आप यहां से choose कर सकते हैं तो इसे by default पर रखूंगा and continue पर click कर दोंगा next आपको यहां पर जो है एक form मिलना है ठीक है तो आपको यदि फॉर्म फिल करना है तो आप फिल कर सकते हैं असरक तरफ से कोई अपडेट आता या कोई नीच वगर आता तो यदि आप इस फिल करते हैं तो आपके में में वह सारी चीज़े आएंगी तो यदि आप डालना जाए तो आप इसे चोड़ सकते हैं और नीचे आपको कुछ आपको कुछ इंपोर्टेट्ट डेटा आपकी वेबसाइट में पड़ा तो इसे आपको अंटिक रखना है यहां की वेबसाइट है तो आपको टिक ही रखना कोई दिकत नहीं एन्ट वेसके बाद हम सम्मिट एंड बिल्ड वेबसाइट पर क्लिक कर देंगे तो यहां मेडिया वेरा हो सारा कुछ इंपोर्ट करेगा इंपोर्ट करने के बाद हमारी वेबसाइट बिल्ड करके हमें दे देगा तो कितना टाइम लेने वाला वह अभी यहां पर बताएगा तो अस्तरा तीम तीम ने यूजर के लिए इतना एजी तो यूज कर दिया कि उसे काफी उ यहां सोचने करें नहीं यह बिल्कुल बिगिनर है तो आप वह आसानी से वेबसाइट इसका यूज करके बना सकता है यहां पर इसने जो 36 सेकंड में वेबसाइट बूल करके दे दिये तो और हमें क्या चाहिए तो अब चलिए हम अपनी वेबसाइट को देख रहे हैं तो यहां पर आएंगे और यहां इस वेबसाइट को रिफ्लेस करेंगे तो देख लिए एक कुछी मिनिट में हमारी वेबसाइट त्यार हो गई काफी वेबसाइट त्यार हो गई तो आप यहां से इस पूरी वेबसाइट को यहां से देख सकते हैं एकसेस कर सकते हैं और यह प अप्षिए मेद्य और और आपको यहाँ आपको आप इस पर क्लिख कर देंगे और क्लिकरने के बाद आप पिरेंस में आएगे तो पर आप उप्टन का निल जागा है यदि आप यहां से क्लिक कर एक यहां से जाना जाहरे तो यह पर क्लिक कर देब्टेरुख स्थियुक onn谷ल भिल यहां पर देंगे द्सकर लेने लिए इस का ड्यख कर देंग्ट बोल वर्चाली में इसलिए यहां पर यह बोल ला है कि आप यह करते हैं तो आप काफी यहां पर मिलेंगे ठीक है तो यहां पर हमें टोपोग्राफिक कलर कंटेजर बटन एंड ब्लॉग इडिटर का अप्शन मिल ला है तो टोपोग्राफि में आपको प्रेसेट्स मिल जाएंगे यहां यहीं हेडिंग डिजाइन की बात करें ठीक है तो यहीं हेडिंग डिजाइन में आप सारी चीजों पर क्लिक करके देख सकते हैं जैसे कि माले हम इस वाले फॉंट को लेते हैं लॉट और लोरा का प्रेसेट ठीक है यहीं कि इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी वेबसाइट कुछ ऐसे दिख जाएगे जो टेक्स्ट का डिजाइन है टेक्स्ट का फॉंट है वह सारा चीज होगा एंड इस वाले हेडिंग को लेते हैं जिस से आप फॉंट को चेंज कर सकते हैं रिफ्रेश करेंगे तो वापस डिफार्ट वाला आ जाएगा जो पहले था उसके बाद बॉड़ी फॉंट यानि कि टोपोग्राफिम आएंगे तो आप जो है अपनी वेबसाइट के फॉंट कर सकते हैं टेक्स्ट का साइज घटा सकते हुग से बॉड़ा सकते हैं ओसाइolा, पेटिक मिलें टेक्सट के लिए टेबलेट वर्जन के अबाश्क चाहिए की तो अनका लेया कुछ हाएट शुर्ट कर सकते हैं यहां पर आगे अपने चीज vendors को प्रिशेट गर सकते हैं जैसे कि हमने किया उसके बाद देख सकते हैं कि जो साइज दिया हुआ है जो कि होल वेफ साइट में होगा वह 50 पिक्सल का है तो इससे हम यहां कर देंगे तो जो होगा होता जाएगा देखिए आपके सामने जो चेंज हो रहा है तो इसको हम जितना एज़िटीच कर देते जो पहले था 50 प पर यह इंप्लिमेंट हो जाएगा कि यहाँबर हम पब्लिश कर देते हैं जो हमारी वेफ साइट में हो गया एंड आए जानते हैं ने स्का जो है उसको देखते हैं तो बैक करेंगे और बात कलर्स में आएंगे कलर्स में आने बार सबसे पहले हमें ग्लोबर पलेट का उप सकते हैं यानि कि जो बैग्राउंड में कलर यूज हुआ है या फिर हेडिंग कलर यूज हुए है जो भी इसमें बटन से कलर यूज हुए है जो इनमें हावर कलर यूज हुआ है वह हम पलेट के जरी डिसाइड कर सकते हैं यह हमारा काफी टाइम जो है बचा सकता है हम पहले स बार बार हार पेज में चाहिए बुटन का रिये चाहिए अपने ड करेंगे तो ऊसी प्रकार से जो हो पर लेता चले जाए जब अपनी वेपसाइट बिल्ड करेंगे तो यहां पर हम सबसे पहले अगर बना लेंगे तो हमें वेपसाइट बना लें में ज्यदा समय नहीं लगेगा यहां पर यह काफी टाइम हमारा बचाएगा तो यह काफी अच्छा फीचर उन्होंने दे दिया ह है उसके बाद यहां पर नीचे आएंगे तो देखो त्रीम का लर इसके बदल जाएगा जो पहला था उसको ही रख लेते हैं माइनर चेंज है यह थोड़ा से एंड इसके बाद हम नीचे आएंगे और त्रीम कलर यहीं के एसेंट लिंक का कलर क्या होना चाहिए हेडिंग का यहां पर जो है सारी चीज़े डिसाइड करती है पहले से जो हमने टेंप्लेट ली है उसमें जो भी यूज हुआ है सारा आया कलर देखिए टेक्स्ट कलर यह चेंज करना चाहते हैं हम माल लिजा रेड कर दें पूरी वेप साइट में हमको जो है कलर देखने को मिलेगा तक हमने पर देख सकते हैं यहाँ पर हैसी करते हैं अचाहीं करते हैं डेर दो भाख आंगो मिलेगा तो पहले पर देख लेते हैं जैसे हम कोई पर वेप्साइड करते हैं ऊसमें उसमें साइडबार चाहिए होता है है और कुछ में हमें साइडवर ची आप सकतर नहीं होती है तो आपको साइडवार समीन करने का एक मिल जाता है यदि आप फॉलिःध can't और तीसरा जो लास्ट है फुल्विद एंड इस्टेश का अप्षन मिल ला है तो अपने जिस टैप के हमें चाहिए वह हम बना जाएगा एंड फुली तो जो है फुल्विद एंड कंटेंट में आजाएगा सारा चीज़े और इस्ट्रेच में आएगे तो साइज पुरा बढ़ जाएगा और टेक्स्टिव हमारे वह जाएगा यहां पर आपको अभी देखने को नहीं मिल ला जाएदा उसका रीजन यह है कि यह पूरा टेंप्लेट बिल्ड है यह एक ब्लॉग वेपसाइट हो तो आग उसका काफी ऐसे से यहां पर देखने को मिलता चीजों को जैसे कि इसको मैं थोड़ा से करता हूं तो यहां से आप अपना जो है ले आउट फिक्स कर सकते हैं उसके बाद यहां पर कंटेंड इसको इसमें जो आप देखिए यहां पर आपको चेंज मिले गए जो हमारा कंटेंड का विद है जो इसकी लेंथ है उससे चोड़ाई जो है कम ज्यादा कर सकते हैं वैसे कि यहां पर आएंगे इसको कम करेंगे हम तो देखिए यह जो है इसका जो विद है कि कम हो गया और है यहादा कर देते हैं तो यह ज्यादा हो जाएगा यहाँ पर जितना था उसको लेना पड़ेगा वेशले जितना है पहले था उतना ही है फिल्ड हो गया है तो आप जो है अपने लेओट जो है फिक्स कर सकते हैं ठीक है content का साइज कर सकते हैं और यह ज्यादा चाहिए तो हमें अस्ता प्रोच पर लेना पड़ेगा ठीक है नेस्ट हम आगे तो यहाँ पर बटन का आप से मिल ला है कि बटन का आप कैसा डिजाइन चाहते हैं तो यहां से पहले से जारा कुछ अपने आप सेट हुआ है हमने टेंपलेट लिया हुआ करते हैं तो हमें सारी चीज़े खुछ से बिल्डप करनी पड़ती तो यहां से बटन का ले सकते हैं ठीक है छोटा हो गया बटन एंड इस पर आएंगे तो जब हम इस बटन को सेलेक्ट करते हैं तो देखिए हमारा बटन है वह चेंज हो गया है इसको लेंगे इसका पूरा लेयाओट चेंग हो रहा है इसको लेंगे लेयाओट चेंग हो रहा है इसको लेंगे तो लेयाओट चेंग हो रहा है तो आप जो है आप को जिस टाइप की चाहिए आप बिल्ड कर सकते हैं अपने बटन का लरों यहां से आप सेलेट कर सकते हैं कर देता हूं तो इसका पेडिंग जो है बढ़ जाएगा देखें यहां पर आप देख सकते हैं और बॉटम भी कर दूंगा तो बटन जो है अंदर से और बड़ी हो जाए जो इसके बढ़ता जा रहा तो एक ब्यूटिफुल लेयर देने के लिए एक ब्यूटिफुल पैरामी जाएगा जीजह है जो भी है आप यहां से असानी से करके सारी चीजों को कि कर सकते हैं और में अनलम कर सकते हैं। Etrala कि ए । ब्लॉटम beams मिला है तो ब्लॉग इटर यादि आप गुटेन पर का यूज कर रहे हैं वर्डप्रेस का यूज कर रहे हैं ब्लॉग इटर तो वहां उसके सारी चीज़े यहां पर आपको देखने हुए यहां पर ब्लॉग करेंगे इसको और बैक करने के बाद हमें यहां पर एक मिला यहां पर एक मिल्डर का अप्षन कि यहां पर सबसे पहले हिमारे सामने का आप्षन मिला है त्याहां से हम अपना लोगोट टाल सकते हैं उस पर क्लिक करेंगे यहां पर देखिये लोगो जो अभी माउंटें कų अथा लोगो यहां पर image लगा हुआ लोगों का और एक रेट इने लोगों का option मिलना है और आप नीचे आएंगे तो logo with कभी option मिलना है और यहां पर दिया है display site title display site tagline तियर site title आप show करना चाहते हैं तो इसको enable कर देंगे तो यहां पर देखे my wordpress जो हमारे website title पड़ा हुआ है वह वहां पर show होने लगा है तो site title show करने की ज़्यादर जरूत नहीं होती यह आप show करना चाहते हैं तो आप enable कर सकते हैं tagline डालके उसे भी enable कर सकते हैं उसके बाद site का icon आप दे सकते हैं जो फेव icon लगता है इस site icon का option यूज करके आप जो site का icon लगा सकते हैं ठीक प्रैंट उसके बाद back करेंगे तो यहां पर आपको काफी option मिल जाएंगे जो आपके logo site title और site tagline के लिए तो यहां पर आपको जो है आपके website का logo हो गया site title हो गया site tagline होगा site icon लगाने का option यहां पर मिल रहे हैं उसके न दीडिक सकते हैं यहां पर आपकी लोगों मार्ची का option मिल लाया को सब्सक्षच बात्याएंगे लोगों के लिए में से margin दे सकते हैं लिए पर फोले धेडिंग देखने को लैंडे यहाँ पर यहाँ पर यूज करना है को यहाँ बिदылक हैं यहाँ पर याँ में क्लिक यहाँ पर उन वचासे में हो इस आफशन के चाहते हैं यहां दो वर सोगों लेंकुतार में ना च्वाइल में लखना चाहते हैं कि मुबईल में उद्धार मॅभाइल non लोगो के लिए यूज कर सकते हैं तो गाइज यहां पर हमारी ब्यूटिफिल वेफसाइट बिल्ड हो चुकी है और इसे बिल्ड करने के बाद यदि हम चाहते हैं कि हम इसमें कस्टमाइज करें जो कि आप करना ही पड़ेगा ठीक जैसे उसक्षर ंसे करना जायते हैं कि फक्रतब्ड तर्फ मारे में टीनियू करते रहें कि अगया तो जगया जट जगा जगा झाल झाल कि अगाल झाल